अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं pizza french fries बहुत आसान तरीके से, जिसके लिए मैंने तीन बड़े आलू ले लिए हैं, इन्हें अच्छे से छीला है और मैं इसकी कटिंग आपको दिखा रही हूँ कि आपने इसकी कटिंग किस तरह से करनी है, क्योंकि हमने फ्रेंच स्टाइल में बनाने हैं तो इसकी कटिंग का ख़ास ख्याल रखना पड़ता है। इसकी कटिंग थोड़ी स्पेशल तरीके से होती है। सारे फ्राइज़ की शेप एक तरह की होती है। यहाँ पे हम पहले इनकी कटिंग कर लेते हैं। लीजिए, कटिंग तो हो चुकी है। अब एक बाउल में नमक डाल के हम इसे भिगो देंगे आधा घंटे तक के लिए, ताकि इसमें क्रंच बनाए, इससे इसका क्रंच बनाता है। अब हमने क्या करना है, चिकन के लिए सबसे पहले मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं। एक बोनलेस हमने चिकन ले लिया। चिकन का आप कोई भी पीस ले सकती हैं, लेकिन याद रखिए कि बोनलेस होना चाहिए। अब इसमें ऐड कर लेते हैं सबसे पहले तीन चम्मच के करीब दही। ये पाव के करीब हमारा चिकन है तो हम उसमें तीन चम्मच डाल रहे हैं दही। दही के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ मसाले। मसाले आप अपनी मर्ज़ी से भी डाल सकती हैं। मैंने डाला है एक चम्मच के करीब कुटी हुई लाल मिर्च। इसके अलावा आप चाहें तो इसे अपने घर के मसाले भी ऐड कर सकती हैं। यहाँ पे हमने डाल दी है आधा चम्मच के करीब हल्दी। यहाँ डाल दी है एक चौथाई चम्मच के करीब हमने काली मिर्च। इसके अलावा हम इसमें डाल देंगे यहाँ पे हमने डाला tikka masala. Tikka masala मैंने थोड़ा ज़्यादा डाला है ताकि इसमें तिक्का टेस्ट आ जाए, काफ़ी ज़बरदस्त रहता है। यहाँ पे हम डाल रहे हैं सोया सॉस एक चम्मच के करीब। इसके अलावा हम इसमें ऐड कर देंगे Vinegar, जिससे काफ़ी अच्छी खटास आती है। अब इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के लिए हम अपने हाथों का इस्तेमाल करेंगे, किसी चम्मच से मिक्स नहीं करेंगे। हमने इसमें नमक नहीं डाला क्योंकि ये थोड़ा चिकन है और इसमें ऑलरेडी मैंने tikka masala डाला है तो उसमें नमक होता है, तो इस वजह से हमने इसमें नमक को ऐड नहीं किया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लें और आधा घंटे तक के लिए इसको रेस्ट दे लें। और आप चाहें तो इसे फ़ौरन भी पका सकती हैं। तो आपने इसे क्या करना है, आधा घंटे तक के लिए फ्रिज में रख देना है। यहाँ पर मेरा आधा घंटा गुजर चुका है। एक पैन में मैंने तीन बड़े चम्मच के करीब ऑयल ले लिया है, क्योंकि मुझे चिकन जो पीस मैंने अभी आपके सामने मैरिनेट किया था उसको फ्राई करना है। फ्राई करने के लिए हमने ऑयल थोड़ा कम लेना है। यहाँ पर इसे फ्राई करें तब तक जब तक कि एक साइड से अच्छे से पक ना जाए। आंच आपने मीडियम रखनी है, हाई फ्लेम पे ये जल सकता है, तो आपने ख़ास ख्याल रखना है कि चिकन आपका नीचे से जल ना जाए या लग ना जाए। एक जगह से पकने के बाद आपने इसकी साइड चेंज करनी है, लेकिन याद रहे कि इसमें अगर आपको लगता है कि ये अच्छे से नहीं पका तो आप कवर करके भी पका सकती हैं, लेकिन मैंने कवर नहीं किया, मैंने इसे थोड़ा ज़्यादा टाइम पकाया है एक साइड से, फिर साइड चेंज की है और अगली साइड से भी मैंने तकरीबन इसे 10 मिनट तक पकाया है और ये अंदर तक अच्छे से गल चुका है। अब दूसरी साइड में आपको दिखा देती हूँ, एक कढ़ाई में मैंने ऑयल बहुत ही गर्म कर लिया था और गर्म गर्म ऑयल में मैं डाल रही हूँ यहाँ पर फ्राइज़, जो कि मैंने पानी में भिगो के रखे थे।
हम इसमें ऐड कर देते हैं और इसे अच्छे से पकने देंगे। आँच आपने जो है मीडियम रखनी है। हाई फ्लेम पे ये होता है कि फ्राइज़ ऊपर से पक जाते हैं, अंदर से कच्चे रहते हैं, और कभी-कभी ये होता है कि पकते ही नहीं, अंदर ही टूटना शुरू हो जाते हैं। तो आपने क्या करना है, आँच का ख़ास ख्याल रखना है। इसमें आँच का सारा काम होता है, तो आँच आपने मीडियम रखनी है। जैसे ही ऊपर लेयर बन जाए तो हाई कर दें ताकि इसमें कलर आ जाए। कलर अपनी मनपसंद रखें, गोल्डन ब्राउन करें, डार्क ब्राउन करें। इसके बाद हमने फ्राइज़ को एक प्लेट में निकालना है और चिकन पीस भी हमारा यहाँ पर एक वक्त में तैयार हो चुका है। अब फोक की मदद से चिकन के आपने पीसेस कर लेने हैं। अब एक प्लेट ले लें जिसमें आपने इसको सर्व करना है। तो सबसे पहले हम फ्राइज़ डालेंगे। फ्राइज़ डालने के बाद हम इसमें चिकन वगैरह डालेंगे, कुछ वेजिटेबल्स का इस्तेमाल करेंगे, इसके अलावा चीज़ डालेंगे। अगर तो आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और छोटा सा बेल आइकन होगा उसे प्रेस किया करें ताकि जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए, आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी बताई हुई कोई रेसिपी बताऊं तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बोल सकते हैं। यहाँ पर मैंने डाल दी है मायोनीज़ और केचप। इसके अलावा फिर हम लगाएंगे एक और लेयर फ्राइज़ की। अब डालेंगे कुछ वेजिटेबल्स, मनपसंद वेजिटेबल्स का इस्तेमाल कर सकती हैं। यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च और गाजर डाली है। इसके अलावा मैंने चीज़ डाली है। अब इसे हमने करना होगा ओवन तकरीबन पाँच मिनट तक के लिए। लीजिए हमारे गर्मा गर्म फ्राइज़ एकदम तैयार हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।